नमस्कार, Next9life देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बॉलीवुड इंडस्ट्री के लेजेंडरी ऐक्टर Satish Kaushik. जी हाँ, आपको बता दें कि Satish Kaushik के निधन को एक महीने से ज्यादा का वक्त बीत चुका है, लेकिन अभी भी ना तो बॉलीवुड इंडस्ट्री और साथ ही उनके दोस्त या फिर उनके फैंस उन्हें भुला पाए हैं। आपको बता दें, बॉलीवुड ऐक्टर सलमान खान ने भी Satish Kaushik को याद किया। सलमान खान ने सोशल मीडिया पर बॉलीवुड के डायरेक्टर और ऐक्टर Satish Kaushik के निधन पर शोक जाहिर करते हुए एक मैसेज शेयर किया है। इस बीच अब सलमान खान की फिल्म किसी का भाई किसी की जान के प्रमोशन के दौरान उन्होंने अपनी फिल्म tere naam को याद किया और tere naam के सीक्वल और दिवंगत ऐक्टर Satish Kaushik को लेकर एक बड़ा खुलासा किया। बता दें, सलमान की सबसे बड़ी हिट और बेस्ट परफॉर्मेंस फिल्मों में से एक tere naam साल 2003 में Satish Kaushik ने ही डायरेक्ट की थी। मीडिया से बातचीत के दौरान सलमान ने खुलासा किया कि 20 साल पहले Satish Kaushik ने फिल्म के लिए सिर्फ एक लाइन का आइडिया डिस्कशन किया था और सलमान ने तब सोचा कि ये सुपर आइडिया है। साथ ही सलमान ने बताया कि सतीश के निधन से पहले उन्होंने इस बारे में बात की थी। जी हाँ, सलमान ने बताया कि सतीश ने उनकी फिल्म की शूटिंग पूरी की, सलमान खान के भाई अरबाज खान की फिल्म की शूटिंग की। साथ ही Satish Kaushik सलमान के सुपरविजन के तीसरे प्रोजेक्ट की स्क्रिप्ट पूरी करने में कामयाब रहे। दिल्ली में अपने काम के बाद वो तीसरी फिल्म के लिए काम शुरू करने वाले थे, लेकिन इससे पहले ही वो दुनिया को अलविदा कह गए। इतना ही नहीं, सलमान ने आगे बताया कि सतीश ने tere naam के सीक्वल के लिए एक प्लॉट को लेकर भी चर्चा की। 20 साल बाद कहानी में क्या होगा, उन्होंने Satish Kaushik के साथ ये शेयर किया। सलमान से सतीश ने वादा किया कि वो जल्द ही स्क्रिप्ट पर काम करना शुरू करेंगे। सलमान ने कहा, वो फ्यूचर में कभी आगे tere naam का सीक्वल बनाने पर जरूर सोचते, लेकिन इससे पहले ही उनका ये वादा अधूरा रह गया। सलमान खान की अगर बात करें तो सलमान खान की कई फिल्मों को Satish Kaushik ने डायरेक्ट किया है, जिनमें से उनकी सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस और सुपरहिट फिल्म tere naam भी थी। फिलहाल के लिए इस खास खबर पर इतना ही। ऐसी ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए next9life।